Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
HINDI GYAN GANGA DHARA में मित्रों आप सभी लोगों का स्वागत है। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब, लाइक व शेयर करना ना भूलें, क्योंकि आपका यह सब्सक्राइब करना ही हमारे लिए एक पुनर्बलन का काम होगा अगला वीडियो डालने के लिए और अपनी ज्ञान को आप तक पहुंचाने के लिए। तो हम पढ़ चुके हैं हिंदी साहित्य इतिहास लेखन की परंपरा एवं आदिकाल। आदिकाल में जो चीज़ें अभी शेष रह गई हैं उनको अलग-अलग एक-एक वीडियो में आपको उपलब्ध कराई जाएंगी। तो आज का हमारा प्रमुख विषय है अपभ्रंश साहित्य। अपभ्रंश साहित्य कब से ये माना जाता है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपने इतिहास ग्रंथ में लिखा है, जो उन्नीस सौ उनतीस में प्रकाशित हुई थी, कि जब से प्राकृत बोलचाल की भाषा नहीं रह गई तभी से अपभ्रंश को मान लेना चाहिए। मतलब जब प्राकृत की अंतिम अपभ्रंश अवस्था, प्राकृत की अंतिम अवस्था आ जाती है और प्राकृत का अवसान हो जाता है, तभी से हमें ये अपभ्रंश की शुरुआत मान लेनी चाहिए। अपभ्रंश शब्द पहले पहल वल्लभी के राजा धारसेन द्वितीय के शिलालेख में मिलता है, जिसमें उसने अपने पिता गुहसेन को संस्कृत, प्राकृत और अपभ्रंश का कवि माना है। तो जिनका समय है लगभग सातवीं शताब्दी। इस तरीके से अपभ्रंश की शुरुआत साहित्यिक रचना की दृष्टि से सबसे पहले सातवीं शताब्दी से शुरू होता है। भरत मुनि ने जो जिनका समय है विक्रम की तीसरी शताब्दी, अपने ग्रंथ नाट्यशास्त्र में अपभ्रंश भाषा न देकर अपभ्रंश को लोक भाषा, अपभ्रंश को लोक भाषा का नाम, अपभ्रंश नाम न देकर देश भाषा कहा है। भरत मुनि ने अपभ्रंश को देश भाषा कहा है। अब आइए शुरुआत करते हैं कि अपभ्रंश के प्रमुख कवि कौन हैं। अपभ्रंश के प्रमुख कवि स्वयंभू, पुष्पदंत, धनपाल, जो इंदु, अब्दुल रहमान, जिनदत्त सूरी, राम सिंह। इन सारे लोगों को हम बारी-बारी से पढ़ना शुरू करते हैं। पहला है स्वयंभू। स्वयंभू जिनका समय सात सौ तिरासी ईस्वी के आसपास माना जाता है। ये कर्नाटक के रहने वाले थे। इनका जन्म कर्नाटक में हुआ था और इनके पिता का नाम मारुति एवं इनकी माता का नाम पद्मिनी है।
कई लेखकों ने, इतिहास लेखकों ने इन्हें प्रथम कवि भी माना है। रामकुमार वर्मा ही इन्हें हिंदी का प्रथम कवि मानते हैं। अगला है इनके द्वारा रचित रचनाएं। पहला है पौम चिरऊ। एक एक चीजें ध्यान से देखिए। पौम चिरऊ रचना से पहले आपको बता दूं कि स्वयंभू के बारे में लोगों का कथन क्या है। स्वयंभू को जैन परंपरा का प्रथम कवि माना जाता है। स्वयंभू को जैन परंपरा का प्रथम कवि माना जाता है। ये APBHARNSH SAHITYA के वाल्मीकि हैं। ये APBHARNSH SAHITYA के वाल्मीकि कहे जाते हैं, जबकि भोला शंकर व्यास ने इन्हें APBHARNSH SAHITYA का कालिदास कहा है। APBHARNSH SAHITYA का कालिदास भोला शंकर व्यास ने कहा है स्वयंभू को। अब इनकी रचना के बारे में आइए देखते हैं। पौम चिरऊ, पौम चिरऊ जिसमें नब्बे संधियां एवं पांच कांड है और यह प्रबंध काव्य है। प्रबंध काव्य है। ये तीनों पौम चिरऊ, रिठड़ेम चिरऊ, पंचमी चरिव और ये तीनों इनका प्रबंध काव्य है। और एक अन्य रचना इनकी है स्वयंभू छंदस। पौम चिरऊ में नब्बे संधियां और पांच कांड हैं। पौम चिरऊ का प्रथम कांड विद्याधर है। बहुत ही महत्वपूर्ण है हायर नेट यूजीसी सभी के लिए कि पौम चिरऊ का प्रथम कांड का नाम विद्याधर है। इस पौम चिरऊ में स्वयंभू ने राम के चरित्र का वर्णन किया है। राम के चरित्र का वर्णन किया है। ये राम के चरित्र से संबंधित है और इसको पूरा किया था इनके पुत्र त्रिभुवन ने। पौम चिरऊ को किसने पूरा किया? इनके पुत्र त्रिभुवन ने। अगला आता है प्रबंध काव्य स्वयंभू का रिठड़ेम चिरऊ। रिठड़ेम चिरऊ को ही अरिष्टनेम चरित्र या हरिवंश पुराण कहते हैं। ये तीनों नाम एक ही है, रिठड़ेम चिरऊ, अरिष्टनेम चरित्र और हरिवंश पुराण। ये तीनों नाम एक ही है और यह एक प्रबंध काव्य है। अगला इनका है पंचमी चरिव। पंचमी चरिव प्रबंध काव्य ये भी है और ये प्रबंध काव्य रिठड़ेम चिरऊ में श्री कृष्ण जी का वर्णन मिलता है। पंचमी चिरऊ। अब अगला है स्वयंभू का स्वयंभू, स्वयंभू छंदस। ये तीन रचनाएं, चार रचनाएं हो गई स्वयंभू को, पौम चिरऊ, रिठड़ेम चिरऊ, पंचमी चरी, स्वयंभू छंदस। अब अगले कवि आते हैं पुष्पदंत। पुष्पदंत जिनका समय दसवीं शताब्दी है। इन्होंने तीन ग्रंथों की मुख्य रूप से रचना की, महापुराण, लय कुमार चिरऊ या नाग कुमार चिरऊ, जसहर चिरऊ या यशोधरा चरित्र। महापुराण एक प्रबंध काव्य है जिसमें तिरसठ जैन तीर्थंकरों की तीर्थंकरों का चरित्र बीस हजार पदों में वर्णित है। पहला क्या है? महापुराण जो है प्रबंध काव्य, तिरसठ जैन तीर्थंकरों के चरित्र का बीस हजार पदों में वर्णन है। अगला है पुष्पदंत की रचना लय कुमार चिरऊ, जिसको हम नाग चरित्र, नाग कुमार चरित्र भी कहते हैं। अगला है जो खंड काव्य है। अगला है जसहर चिरऊ या यशोधरा चरित्र, यह भी एक खंड काव्य है। अर्थात ये दोनों आपका खंड काव्य है लय कुमार और जसहर चिरऊ, जबकि महापुराण प्रबंध काव्य है। अगला रचना आता है दसवीं शताब्दी के धनपाल का भविष्यत कहा। इस धनपाल की रचना भविष्यत कहा को सूर्य पंचमी भी कहा जाता है। सूर्य पंचमी भी इन्हें कहा जाता है। भविष्यत कहा को सूर्य पंचमी भी कहा जाता है, जिसमें वणिक की कथा कही गई है। एक वणिक की कथा इसमें है। सूर्य पंचमी या भविष्यत कहा किसकी रचना है? धनपाल की। अगला है कवि जोइंद। जोइंद के प्रमुख रूप से दो ग्रंथ हैं, एक परमात्मा प्रकाश, दूसरा योगसार। परमात्मा प्रकाश और योगसार। अगला है अब्दुल रहमान। अब्दुल रहमान का समय बारह तेरहवीं शताब्दी है और अब्दुल रहमान का नाम अध्ययमाण है। ये एक बार यूजीसी नेट जेआरएफ की परीक्षा में और हायर की परीक्षा में पूछ चुका था कि संदेश रासक किसकी रचना है, और विकल्प में अब्दुल रहमान को हटा दिया गया था, केवल दिया गया था अध्ययमाण को। वहां पर काफी बच्चे कंफ्यूज हो गए, भ्रमित हो गए थे, लेकिन अध्ययमाण और अब्दुल रहमान एक ही नाम है, आज से ये जान जाइएगा। और अब्दुल रहमान ने यह संदेश रासक ग्रंथ लिखा जो तीन प्रक्रमों में है और यह एक खंड काव्य है जो 223 छंदों में प्रयोग किया गया है। यह संदेश रासक एक खंड काव्य है और यह किसी इस्लाम धर्मावलंबी के द्वारा रचित प्रथम रास, रास ग्रंथ है। अगला है बारहवीं शताब्दी में राम सिंह का पाहुड़ दोहा। यहाँ राम सिंह का पाहुड़ दोहा इंद्रिय सुख और सांसारिक सुखों की निंदा किया गया है। किसमें? राम सिंह के पाहुड़ दोहा में, जिनका समय क्या है? बारहवीं शताब्दी।
अगले हैं एक तरीके से देख लिया जाए तो ये पाहुड़ दोहा एक दार्शनिक ग्रंथ हमारे सामने आता है, दार्शनिक ग्रंथ के रूप में। अगला है बारहवीं शताब्दी में जीन दत्त सूती का उपदेश रसायन रास ग्रंथ है जो अस्सी पद्यों में है और यह रास ग्रंथ जीन दत्त सूरी है। ध्यान दीजिएगा, जीन धर्म सूरी और जीन दत्त सूरी दो हिंदी साहित्य में आते हैं और दोनों आदिकाल के ही अंतर्गत आए हैं, इसलिए आप जीन दत्त सूरी को ही ध्यान दीजिएगा। जीन दत्त सूरी का ग्रंथ है उपदेश रसायन रास, जो अस्सी पद्यों में विभक्त है और यह एक नृत्य गीत है। आइए कुछ और चर्चा एक बार कर लेते हैं, ऐसे दोहरा लिया जाए पहले। APBHARNSH SAHITYA के प्रमुख कवि स्वयंभू, पुष्पदंत, धनपाल, जोइंद, अब्दुल रहमान, जिनदत्त सूरी, राम सिंह। स्वयंभू की प्रमुख रचना है पौम चिरौ, रिठड़ेम चिरौ, पंचमी चरित, स्वयंभू छंदस। पौम चिरौ में राम के चरित्र का वर्णन है जो नब्बे संधियों एवं पांच कांडों में विभक्त है। अब आइए कुछ अन्य चीजों के बारे में भी जानकारी इकट्ठा करते हैं। तैयारी आप अपना शुरू कर दें क्योंकि माध्यमिक बोर्ड अगले महीने तक विज्ञापन संभवतः दे देगा या अगले महीने दे, या जब भी दे विज्ञापन तो उनको देना ही देना है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का निर्णय है। इसलिए आप तैयारी अपनी जारी रखें। आपको एलटी ग्रेड भी भरने का मौका मिलेगा, माध्यमिक का भी भरने को मौका मिलेगा, हायर में भी आप नेट क्वालिफाई हैं, पीएचडी हैं तो जा सकते हैं बखूबी। तो आइए कुछ जानते हैं पुष्पदंत के बारे में। पुष्पदंत, ये वहां पर कोटि करना भूल गया था पुष्पदंत के बारे में। तो पुष्पदंत को अभिमान मेरु कहा जाए, इनको अभिमान मेरु की उपाधि आदिकाल में APBHARNSH SAHITYA के अंतर्गत किसे दिया गया है तो वो है पुष्पदंत। पुष्पदंत को क्या कहा गया है? अभिमान मेरु। पहले पुष्पदंत जो थे शैव थे, पहले ये शैव थे, बाद में अपने आश्रय आश्रयदाताओं के अनुरोध पर ये क्या हो जाते हैं? जैन हो जाते हैं। पुष्पदंत पहले शैव थे, बाद में अपने आश्रयदाताओं के अनुरोध पर ये जैन हो जाते हैं। ये APBHARNSH SAHITYA के पुष्पदंत जो है APBHARNSH SAHITYA के व्यास माने जाते हैं। APBHARNSH SAHITYA के व्यास कौन माने जाते हैं? पुष्पदंत। जबकि भोला शंकर व्यास ने इन्हें तुलना किया है APBHARNSH SAHITYA के इस पुष्पदंत की तुलना किया है संस्कृत के माघ, भारवी, बाण और भवभूति से।
माघ भारवी और भवभूति से। अब अगला वीडियो जो हमारा होगा वो होगा सिद्ध साहित्य। सिद्ध साहित्य चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगला हमारा वीडियो रहेगा सिद्ध साहित्य पर। चैनल को सब्सक्राइब, लाइक व शेयर जरूर करें। आपका अपना साथी हिंदी ज्ञान गंगा।